किसान भाइयों नमस्कार। आज की वीडियो मैं लेकर आया हूं उन भाइयों के लिए जिन्होंने एक महीने पहले धान लगा दिए थे अपने, या फिर अब लगाने की तैयारियां कर रहे हैं, या फिर 15 से 20 दिन में या एक महीने बाद लगाने वाले हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि किस साइज़ के धान पर या किस टाइम पर आपको क्या डोज लगानी है और क्या डोज लगा के आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है। आज की वीडियो में मैं आपको हर जानकारी देने वाला हूँ। लगभग 700 से 800 रुपये प्रति बीघा, यानी कि साढ़े चार से पाँच हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब की डोज में आप अपने धान बहुत अच्छे पका सकते हैं। साढ़े चार से पाँच क्विंटल प्रति बीघा के हिसाब का धान, जो कि लगभग 25 से 30 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से बैठता है, आप इस वीडियो के माध्यम से पका सकते हैं बहुत आसानी से और आपको इससे ज़्यादा कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आज मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो बने रहिए वीडियो पर। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। सबसे पहले क्वेश्चन में जानेंगे कि धान की रोपाई के समय हमें क्या डालना चाहिए। तो किसान भाइयों, यदि आप डीएपी डालना चाहते हैं तो आप डीएपी बिल्कुल ना डालें और डीएपी की जगह जो कि 50 किलो का पूरा बैग आता है डीएपी का, उसकी जगह आप 50 किलोग्राम खल ले लीजिए, सरसों की शुद्ध खल, और उस खल को डीएपी की जगह यूज़ कीजिए। इतने ही रुपए का डीएपी पड़ता है और समथिंग इतने ही रुपए का खल बैठ पड़ता है यहाँ पर। तो आप खल लीजिए और उसके साथ में कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ले लीजिए एक किलोग्राम, नीला थोथा एक किलोग्राम, और इस सभी साल्ट की जगह इस सारे साल्ट को आप यूरिया में मिला लीजिए। लगभग 30 किलोग्राम यूरिया के साथ में आप इसे मिक्स करके खेत की रोपाई के समय पर डाल दीजिए। डालने के साथ में आपको यहाँ फ़ायदा क्या मिलने वाला है, जो आप सरसों की खली डालेंगे उससे गर्मी के सीज़न में जो मिट्टी के रंध्र ओपन हो जाते हैं, नीचे पानी जाने लगता है, उन रंध्रों को भरने का काम खली यहाँ पर करेगी। और यदि घोल में आप खल डाल देंगे उससे मिट्टी के अंदर के जो ओपन रंध्र होंगे वो रुक जाएंगे, पानी अच्छे से रुकने लगेगा, पानी की बचत बहुत ज़्यादा होगी, खेत में जो काही बनती है वो बहुत जल्दी से बन जाएगी और खेत में जो बूस्टर आप लगाएंगे उनका रिजल्ट बहुत आसानी से आपको देखने को मिलेगा खेत के अंदर। धान की रोपाई के जस्ट 24 से 36 घंटे के अंदर आपको प्रीटिलाक्लोर एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से डाल देनी होगी। इसका छिड़काव आप कर सकते हैं जिससे कि आप खरपतवारों को नियंत्रित कर सकें। यदि रोपाई के लगभग तीन से पाँच दिन और या पाँच से आठ दिन तक की बात करें तो आपको यूरिया 30 किलोग्राम लेना है, ह्यूमिक एसिड एक किलोग्राम और सागरिका 10 किलोग्राम लेनी है। किसान भाइयों, बहत्तर घंटे के बाद में आप आठ दिन के अंदर आपको ये डोज लगानी होगी और इसे आप यूरिया के साथ में मिला के छिड़काव कर दें। पानी खेत में बनाए रखें जिससे कि प्रीटिलाक्लोर भी यहाँ पर काम करती रहेगी और जैसे ही काही बनती है आपको जो दवाएं यूरिया और ह्यूमिक एसिड और उसके साथ सागरिका लगाएंगे वो फुटेर का काम बहुत जल्दी से करेगी। तो आठ दिन में आपका पौधा लगभग स्वस्थ हो जाएगा, फुटेर दो से तीन पौधे की फुटेर भी तैयार हो जाएगी और यहाँ पर वो पौधे के लिए जो हमने नीचे खाद लगाया हुआ है उसे अवशोषित करने के लिए उसकी जड़ों का विकास बहुत जल्दी से होने लगेगा। तो किसान भाइयों, यहाँ पर दूसरी डोज इस प्रकार से आपकी कंप्लीट हो जाती है।
किसान भाइयों, इस डोज में बात करते हैं आठ दिन से लेकर बीस दिन तक के डोज के बारे में। यहाँ पर हमें आठ से लेकर बीस दिन पर क्या डोज लगानी चाहिए, तो इसके लिए हमें सबसे पहले यूरिया लेना होगा तीस किलोग्राम। सागरिका जहाँ पर हमने पहले दस किलोग्राम लगाई थी, अब सिर्फ पाँच किलोग्राम की आवश्यकता होगी, क्योंकि फुटेर करने के लिए पौधा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और फुटेर भी लगभग यहाँ पर काफ़ी पौधों की निकल आई है। तो इसके साथ में फेरस सल्फेट हमें छः किलोग्राम लेना होगा, ह्यूमिक एसिड 500 ग्राम लेना है, जो हमने पहले एक किलोग्राम लगाया था, यहाँ पर सिर्फ 500 ग्राम लगाने की ज़रूरत होगी और ये हमें आठ से 20 दिन के बीच में अप्लाई कर देना है। यहाँ पर किसान भाइयों, यहाँ पर जो दिक्कतें आती हैं इस प्रकार के धान में, वो परेशानी आती है थ्रिप्स कीट की या रस चूसने वाले कीड़े की। जो उड़ने वाला कीड़ा होता है वो अक्सर धान को नुकसान पहुंचाता है। तो इसके लिए हमें ढाई सौ एम एल लैम्डा लेना है और उसे एक सौ अस्सी लीटर पानी के साथ मिलाकर स्प्रे कर देना है। अब बात कर लेते हैं बीस दिन से लेकर पैंतीस दिन तक के यहाँ पर डोज के बारे में या इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो किसान भाइयों, यहाँ पर यूरिया हमें तीस किलोग्राम ही लेना है, ह्यूमिक एसिड पाँच सौ ग्राम, और यहाँ पर हमें एक चीज़ बदलनी होगी, बुझा हुआ चूना। यहाँ पर हमें पाँच किलोग्राम बुझा हुआ चूना इस साल्ट के साथ में मिलाकर, यूरिया के साथ मिलाकर खेत में छिड़काव करना होगा। बुझा हुआ चूना यहाँ पर कैल्शियम का काम करेगा, ह्यूमिक एसिड पौधे के बूस्ट में और मतलब उसके कलर को काला करने का काम करेगा, फुटेर भी लेकर आएगा और पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से उसे भोजन बनाने की जो क्षमता है वो जल्दी से बढ़ेगी। तो किसान भाइयों, यूरिया यहाँ पर पौधे को ऊपर बूस्ट करने का काम करेगा। तो यहाँ पर हमें एक कीटनाशक की स्प्रे करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हमें प्रोफेक्स लेना होगा ढाई सौ एम एल और उसे 180 लीटर पानी के साथ में मिलाकर अच्छे प्रकार से यहाँ पर स्प्रे करना होगा, जिससे कि उड़ने वाले कीड़ों से या पत्ता लपेट जो समस्या आती है उससे हमें निजात मिल सके। किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं लगभग 35 से लेकर 50 दिन तक के ट्रीटमेंट के बारे में। तो यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ एन पी के लेना है उन्नीस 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 एक किलोग्राम और ह्यूमिक एसिड लेना है 500 ग्राम। इन दोनों साल्ट को लगभग 180 से लेकर 200 लीटर पानी के साथ मिलाकर हमें स्प्रे करना होगा। इससे क्या होगा, जो पौधे की ग्रोथ कम हुई है या बढ़वार कम हुई है वो कंप्लीट हो जाएगी और बहुत अच्छा बूस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आपको लगभग 45 से 50 दिन तक कोई भी दूसरे साल्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर हम पूरा ट्रीटमेंट फुल कर चुके हैं। फुटेर भी यहाँ पर ऑलरेडी पूरी कंप्लीट हो चुकी है और पौधा भी यहाँ पर ऊपर ग्रोथ कर रहा है अच्छे प्रकार। किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं 50 दिन से ऊपर के डोज के बारे में। तो किसान भाइयों, जब 50 दिन से ऊपर हमारा खेत हो जाए तो उसके लिए हमें 6 किलोग्राम सल्फर लेना होगा, 6 किलोग्राम पोटास लेना होगा, जो कि दाने दानेदार फॉर्म में आता है, पाउडर वाला ना लें। और इसमें आप 1 किलोग्राम नीला थोथा लें। इसमें आपको ना तो कोई फेरस डालने की ज़रूरत है, ना ही आपको यहाँ कार्टअप डालने की ज़रूरत है, ना ही यहाँ पर दूसरे कोई साल्ट डालने की ज़रूरत पड़ेगी। नीला थोथा यहाँ पर अच्छे इंसेक्टिसाइडर का काम करेगा।
और यहाँ पर सल्फ़र आपके दाने को चमक लाने का काम करेगा, पोटास आपके दाने में वजन बढ़ाने का काम करेगा। जैसे कि हमने डीएपी नहीं लगाई है तो उसमें हमारे दाने को भरने का और वजन बढ़ाने का काम यहाँ पर पोटास करेगी। तो ये साल्ट हमें लगभग तीस किलोग्राम यूरिया यूरिया चाहें तो कम भी ले सकते हैं, अगर धान की बढ़वार ज़्यादा हो रही है या ऊंचा बढ़ रहा है तो आप यूरिया और भी कम मिला के इसमें लगा सकते हैं। बस यूरिया इतना ले लें जितना कि आप छिड़काव कर सकें अच्छे प्रकार से, ताकि ये साल्ट नीचे खेत तक पहुंच जाए। और बाल निकलने से पहले आपको यहाँ पर लगभग लगभग ढाई सौ एम एल लैम्डा या प्रोफेक्स का एक 180 लीटर से लेकर 200 लीटर पानी के साथ में मिलाकर स्प्रे करना होगा। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि जैसे मानो बाल निकल आती है और फूल बनता है, उस समय जब हम स्प्रे करते हैं तो दाना काला पड़ जाता है और दाने का जो फूल है वो झड़ने लगता है। इससे हमें नुकसान देखने को मिलता है, इसलिए इसकी स्प्रे हमें पहले ही कर देनी चाहिए। तो किसान भाइयों, यहाँ पर आपको जो सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है, आप इसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आप सब्सक्राइब कर लें चैनल को। नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको इससे सबसे पहले मिलेगा। और इसके साथ में ही जो आपको घंटे का निशान दिखाई दे रहा है, आप उसे ज़रूर प्रेस करें। और इसे जैसे ही प्रेस करेंगे तो आपको ऑल का निशान दिखाई देगा और ऑल कर देंगे तो यहाँ पर आपको जैसे ही वीडियो आएगी हमारी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़रूरतमंद जो भाई हैं उनको शेयर करें और वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान भाइयों।